आप सभी को पुनः स्वागत है लाइव स्टडी Lifetime पर। और आज हम देखने जा रहे हैं ज्योग्राफी प्रैक्टिकल फाइल, जिसका सीट नंबर है नौवीं नंबर की। जो हमारा क्वेश्चन है, जो जो आज की हमारी विधि है, उस विधि का नाम है गोल प्रक्षेप विधि। यह किस प्रकार बनेगी और इसका जो डायग्राम है वो कुछ इस प्रकार का बनेगा। यह किस प्रकार बनेगा ये जो हम वीडियो में आगे देखेंगे विवरण के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ भी, और बेल आइकन ऑल कर ले, क्योंकि मैं बी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम बनाने जा रहे हैं BA part 3rd year की ज्योग्राफी फाइल की शीट नंबर नाइन्थ। हमारा प्रश्न हम पढ़ते हैं जो कि है एक अनुपात पच्चीस करोड़ मापनी पर संसार का मानचित्र बनाने के लिए एक गोल प्रक्षेप की रचना कीजिए। प्रक्षेप में अंतराल हमें पंद्रह डिग्री का रखना है, यानी कि हमारी जो आज विधि है उस विधि का नाम है गोल प्रक्षेप विधि। रचना विधि किस प्रकार है, इसमें जो जो कैलकुलेशन है उन्हें एक बार देख लेते हैं, फिर हम डायग्राम की ओर चलेंगे कि इसका डायग्राम किस प्रकार का बनेगा। इसका जो डायग्राम बनेगा वो कुछ इस प्रकार का डायग्राम बनेगा। ये किस प्रकार बनेगा वो हम वीडियो में आगे देखेंगे। तो प्रश्न की जो कैलकुलेशन है वो है, सर्वप्रथम हमें निकालनी पड़ेगी पृथ्वी के लघुकृत गोले का अर्धव्यास अर्थात आर, जो कि आप सभी को पता है पृथ्वी के लघुकृत गोले के व्यास में जो हमारा अर्धव्यास होता है उसमें से हम हमारी मापनी का भाग दे देंगे तो हमारे पास टू पॉइंट चौवन सेंटीमीटर आ जाएगा। लेकिन हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए पैंतालीस डिग्री अक्षांश वृत्त की लंबाई, जिसका सूत्र है टू पाई आर कोटि ज्या पैंतालीस डिग्री, जो कि हम पूरा कैलकुलेशन करने के बाद आएगा हमारे पास ग्यारह पॉइंट टू नाइन सेंटीमीटर। और अब हमें चाहिए देशांतर रेखा दर्शाने के लिए जो हम डिग्रियों के बीच में अंतर रखेंगे वो पंद्रह डिग्री अंतराल पर, पंद्रह डिग्री अंतराल पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी जो कि निकलेगी पैंतालीस डिग्री वृत्त की लंबाई इंटू अंतराल बटे तीन सौ साठ। तो इस प्रकार हमारी जो पंद्रह डिग्री अंतराल देशांतर रेखाओं को दर्शाने के लिए जो दूरी है वो है पॉइंट फोर सेवन सेंटीमीटर। इसका डायग्राम किस प्रकार बनेगा वो हम एक एक चीज़ विवरण सहित आगे वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो डायग्राम बनाने के लिए सर्वप्रथम हम एक वृत्त खींचेंगे जिसकी साइज हमने प्रकार में ली है two point four five four centimetre, यानी दो पॉइंट फाइव फोर सेंटीमीटर का हम प्रकार में एक चाप भरेंगे और एक वृत्त खींचेंगे। याद रखिएगा शीट में जब आप इस वृत्त को खींचो तो बीच में ना खींचे, लेफ्ट साइड खींचे, जितना हो सके यहाँ तक खींचे, क्योंकि इधर हमारा डायग्राम अधिक बनेगा। इसमें दो नहीं एक ही डायग्राम बनेगा सीधा प्रक्षेप वाला, और ऊपर हमारी हेडिंग आएगी इसलिए ज़्यादा ऊपर भी ना रखें, समथिंग यहाँ रखें और फिर एक वृत्त खींच दें कुछ इस प्रकार से। तो देखिए वृत्त खींचने के बाद हम इसे चतुर्थांश में बदल देंगे, यानी कि इस पर दो लंब डालेंगे नब्बे नब्बे डिग्री के, जो कि केंद्र से कटने चाहिए, और हम इसके नामकरण कर देंगे। बीच वाला हमारा ओ रहेगा, ए बी हमारी भूमध्य रेखा को दर्शाएगी और सी और डी ध्रुवीय व्यास को दर्शाएगी। अब हमें करना क्या है, अब हमें ओ और बी वृत्त में दोनों तरफ पंद्रह पंद्रह डिग्री अंतराल पर कोण काटने हैं। क्या करने हैं, पंद्रह पंद्रह डिग्री अंतराल पर कोण काटने हैं, पंद्रह तीस पैंतालीस इस प्रकार से नीचे पंद्रह तीस पैंतालीस और आगे तक, जो कि हम चांदे की सहायता से काटेंगे। तो देखिए कुछ इस प्रकार हम इस पर पंद्रह पंद्रह डिग्री के कोण काट देंगे। ये सभी पंद्रह पंद्रह डिग्री पर हैं, पंद्रह तीस पैंतालीस साठ इस तरह से, और हम इनका नामकरण कर देंगे L K E J I B M N F P Q. आप अपने हिसाब से भी नामकरण कर सकते हैं, ये मैंने नामकरण आपको समझाने के लिए किए हैं। अब हम एक रेखा खींचेंगे जो कि वृत्त की परिधि से लगते हुए पैंतालीस पैंतालीस डिग्री उत्तर और दक्षिण में जो पैंतालीस डिग्री पे कोण काट रही हैं जो कि ई और एफ है, इन पॉइंट्स को मिलाएंगे और एक रेखा खींचेंगे जो कि हमारी सी तथा डी डैश कहलाएगी। कुछ इस प्रकार से हम एफ पॉइंट और ई पॉइंट को स्केल की सहायता से एक रेखा खींचेंगे।
तो देखिए कुछ इस प्रकार से हम ई और एफ पॉइंट को मिलाकर एक रेखा खींचेंगे और जो ओ और बी पर जो काटेगी ओ और बी रेखा को, उस पॉइंट का नाम हम जी दे देंगे। ये हमारा जो पॉइंट पर इन्होंने काटी है, इन पॉइंट्स का नाम होगा जी। तो देखिए अब हम भूमध्य रेखा दर्शाएंगे। जो हमारा पॉइंट आया है जी, ओ बी रेखा पर, ओ और बी रेखा पर जो पॉइंट आया है जी, उस पॉइंट से अब हम एक रेखा खींचेंगे, सरल रेखा, जिसकी लंबाई रहेगी हमारे प्रश्न में ग्यारह पॉइंट टू नाइन सेंटीमीटर, जो कि हमारी भूमध्य रेखा को दर्शाएगी। कुछ इस प्रकार से ओ और बी रेखा को आगे बढ़ाएंगे तो जी और बी, जो जी पॉइंट से ग्यारह पॉइंट उनतीस सेंटीमीटर रहेगी। तो देखिए कुछ इस प्रकार से अब हम एक रेखा खींची हमने जो कि भूमध्य रेखा को प्रदर्शित करेगी और उसकी लंबाई थी ग्यारह पॉइंट उनतीस सेंटीमीटर, जो कि हमने जी पॉइंट से एच पॉइंट तक खींची है। हम इस पॉइंट का नाम एच दे देंगे, जहाँ पे हमारी रेखा अंतिम बिंदु है यहाँ पर। तो देखिए अब हम 45 डिग्री उत्तर और 45 डिग्री दक्षिण में जो ई और एफ बिंदु हैं हमारे, उन पर एक सीधी रेखा खींचेंगे कुछ जी और एच के समानांतर, जो कि भूमध्य रेखा को दर्शा, ये भूमध्य रेखा ये है। और अब जो हमारी दर्शाएंगे वो पैंतालीस पैंतालीस डिग्री उत्तर और पैंतालीस डिग्री दक्षिण में दर्शाएंगे ई और एफ पॉइंट पर, कुछ इसी प्रकार जी और एच के समानांतर। जिस प्रकार हमने ए और सी पॉइंट को मिलाकर दो डॉट में लाइन खींची, जो कि हमारी सी डैश तथा डी डैश रेखा पर जहाँ पे काटती है वहाँ पर यह नब्बे डिग्री अक्षांश रेखा को दर्शाएगी, जो कि हम प्रक्षेप में आगे बनाएंगे। नब्बे डिग्री अक्षांश रेखा को दर्शाएगी। अब उसी प्रकार हम ए पॉइंट और एल पॉइंट पर रखकर एक रेखा डॉट डॉट में खींचेंगे, जहाँ पे भी सी तथा डी डैश पर काटेगी वो हमारी वो हमारी पिचहत्तर डिग्री जो हमारी अक्षांश रहेंगी उनको दर्शाएगी, कुछ इस प्रकार। तो देखिए कुछ इस प्रकार हम A L A K A E A J A M A N A F A P A Q और एस डी रेखा दो डॉट में खींच लेंगे, जो कि हमारी सी डैश तथा डी डैश पर जहाँ भी काटती है वहाँ पर एक कोण बनाएंगे कुछ इस प्रकार से पंद्रह तीस पैंतालीस साठ पचहत्तर नब्बे तक के। जैसे ये नब्बे उत्तरी हो गई, ये नब्बे दक्षिणी हो गई, ये साठ उत्तरी हो गई, ये साठ दक्षिणी हो गई। ये सब अब हम आगे प्रक्षेप में दर्शाएंगे। सर्वप्रथम हमारी जो एक्स्ट्रा लाइन है इसे हम इरेजर की सहायता से समाप्त कर देंगे। लास्ट हमारा जो सी पॉइंट है वहाँ तक रखेंगे बस, और इधर भी ऐसे ही करेंगे और इनके नामकरण कर देंगे। तो कुछ इस प्रकार हम इनके नामकरण कर देंगे। जो ए वाली रेखा थी उसका ए डैश, एल वाली का एल डैश, के का के डैश, जे का जे डैश, आई का I dash और इसी प्रकार डी का डी डैश दक्षिण में भी इसी प्रकार से दर्शाएंगे। तो देखिए अब हम उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश रेखाएं दर्शाएंगे। उसके लिए हमें कुछ नहीं करना, फिर से वही सी डैश पॉइंट पर एक समांतर रेखाएं खींचनी है जी और एच के समानांतर, जिनकी लंबाई भी उनतीस पॉइंट ग्यारह पॉइंट उनतीस रहेगी, I am sorry ग्यारह पॉइंट उनतीस रहेगी। अक्षांश रेखाएं रहेंगी जो कि हमारी नब्बे साठ तीस पंद्रह दर्शाएंगी। तो देखिए कुछ इस प्रकार हम वो समानांतर रेखाएं खींच लेंगे जी एच के, और इन सब की लंबाई भी गुण ग्यारह पॉइंट उनतीस सेंटीमीटर रहेगी। कितनी? ग्यारह पॉइंट उनतीस सेंटीमीटर। ग्यारह पॉइंट उनतीस सेंटीमीटर तक हम इन रेखाओं की लंबाई रखेंगे अक्षांश रेखाओं की, बाकी सब इरेजर की सहायता से समाप्त कर देंगे। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमारी जो हमारी अक्षांश रेखाएं हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं। जीरो डिग्री पंद्रह तीस पैंतालीस साठ पचहत्तर नब्बे सारी हो चुकी हैं उत्तर और दक्षिण भी। अब हम इन पर देशांतर रेखाएं दर्शाएंगे। देशांतर रेखा दर्शाने के लिए हम जो हमारी जीरो डिग्री भूमध्य रेखा है जी और एच, उस पर जो दूरियां रखेंगे हम देशांतर रेखाओं की, वो हमने कैलकुलेशन में निकाली थी, वो आप देख सकते हैं, वो आई है पॉइंट सैंतालीस सेंटीमीटर। कितनी? पॉइंट सैंतालीस सेंटीमीटर का अब हम एक चाप भरेंगे हमारे प्रकाल में और जो हमारी भूमध्य रेखा है जी और एच इस पर रखकर काटना शुरू करेंगे पंद्रह जो हमारे पॉइंट सैंतालीस सेंटीमीटर चाप है सैंतालीस सैंतालीस सेंटीमीटर की दूरी पर। किस प्रकार अभी देखते हैं। तो कुछ इस प्रकार पॉइंट सैंतालीस सेंटीमीटर का हम प्रकाल में चाप भरेंगे और जी पॉइंट से रखकर काटना स्टार्ट कर देंगे। एक एक पॉइंट सावधानी से भरिएगा ये चाप। अगर इसमें एक एक एम की भी गलती हुई, पॉइंट सैंतालीस सेंटीमीटर का अर्थ है पाँच एम एम से भी थोड़ा सा कम। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमने भूमध्य रेखा पर चौबीस भाग कर लिए हैं इसके पॉइंट सैंतालीस सेंटीमीटर का चाप भरकर। अब हम इन पर एक समान सीधी रेखा खींचेंगे जो कि हमारी अक्षांश रेखा को दर्शाएंगे। देखिए कुछ इस प्रकार से हमारे डायग्राम हम इस पर देशांतर रेखाएं दर्शा देंगे और हमारा डायग्राम समथिंग कंप्लीट हो चुका है, बस इसमें मान रखने अभी बाकी हैं। देखिए कुछ इस प्रकार से हम इधर भी हमारी देशांतर अक्षांश और देशांतर रेखाओं के मान दर्शा देंगे जीरो डिग्री तीस साठ नब्बे और इसी प्रकार इधर भी जीरो तीस साठ नब्बे पचहत्तर और आगे तक एक सौ अस्सी डिग्री तक। अब हमारा प्रक्षेप कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर हम हमारा विधि का नाम रख देंगे और जो हमारा अनुपात है मापनी है वो रख देंगे।